हेलो दोस्तों, वेलकम आपका सभी का veterinary Health चैनल के ऊपर। स्वागत करते हैं आपका नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में ऐसे टॉपिक के बात बात करेंगे जो आपको कोई भी वीडियो में ऐसी चीज़ें नहीं बताएगा। तो ऐसी क्या छोटी छोटी गलतियां हो जाती हैं कि आपका पशु नहीं ठहर पाता, नहीं कंसीव हो पाता। सबसे पहले जो मैंने एक्सपीरियंस किया है वो ये है कि, कि जब आपका पशु बिल्कुल सही है, उसको कोई इन्फेक्शन नहीं है, कोई वेजाइनल इन्फेक्शन नहीं है, कोई मेट्राइटिस का केस नहीं है, पशु को कोई दिक्कत नहीं है, कोई मवाद नहीं गिरता पशु, और पशु टाइम टू टाइम हीट में आ रहा है और पशु ठहर नहीं पा रहा, तो इस कंडीशन में क्या करना है, सबसे पहले आपको अपना पशु चेक करवाना है कि पशु को कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। अगर इन्फेक्शन है तो सबसे पहले उसका इलाज करवाना है, डॉक्टर से दवाई रखवानी है। कंटिन्यू दवाई रखवाने के बाद जब डॉक्टर सलाह देगा कि पशु अब नेक्स्ट जब हीट आएगी, अगली जब हीट आएगी तो उसमें आपके पशु को सीमन रखा जाएगा, टीका लगाया जाएगा, जब आपका पशु कंसीव हो जाएगा। एक मेथड ये है। दूसरा मेथड है, आपका पशु बिल्कुल सही है, डॉक्टर ने चेक कर लिया है कि पशु को कोई दिक्कत नहीं है, जब भी आपका पशु हीट में आए तो आप उसको सीमन रखवाओ और आपका पशु ठहर जाएगा। और डॉक्टर ने सीमन भी रख दिया है, उसके बाद भी पशु नहीं ठहर पा रहा है, पशु को कोई इन्फेक्शन भी नहीं है, सीमन भी रखा गया है, फिर बार बार पशु फिर 22 दिन बाद 25 दिन बाद पशु दोबारा बोल जाता है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करना चाहिए? सबसे पहले क्या जांच की जाती है कि आपका डॉक्टर जो प्रैक्टिशनर है, अच्छे प्रैक्टिशनर से ही अपने पशु को एआई करवाएं, अच्छे प्रैक्टिशनर से ही पशु को सीमन लगवाएं, क्योंकि प्रैक्टिस कैसी है, किस लेवल पे प्रैक्टिस की जाती है, किस लेवल पे सीमन रखा जाता है, तो ये कुछ चीज़ें गौर की जाती हैं। अगर आपका प्रैक्टिशनर अच्छा है, उसकी प्रैक्टिस अच्छी है, उसके बाद मैटर करता है कि वो जो सीमन यूज़ कर रहा है वो सीमन की क्वालिटी कैसी है, कहीं वो लो क्वालिटी का सीमन अपने मार्जिन के लिए ना यूज़ करता हो, जिससे कि पशुपालक को नुकसान झेलना पड़ता है, क्योंकि पशु कंसीव नहीं हो पाता, पशु ठहर नहीं पाता। तीसरी गलती क्या होती है, अच्छी क्वालिटी का सीमन ही यूज़ करें डॉक्टर को आप बोल के, थोड़ी फीस आपकी ज़्यादा लग सकती है पर अच्छी क्वालिटी का ही सीमन लगवाएं डॉक्टर से। तीसरी गलती होती है कि डॉक्टर भी सही है, सीमन भी सही है, पर दिक्कत क्या आती है, जो डॉक्टर सीमन यूज़ करते हैं कई बार उसका टेम्परेचर मेंटेन ना होने की वजह से वो सीमन ही ख़राब हो जाता है, तो इस वजह से भी पशु के चांस कम हो जाते हैं ठहरने की, क्योंकि सीमन सही नहीं है तो पशु ठहरने के चांस बिल्कुल कम हो जाते हैं। अब चौथी गलती क्या होती है, सीमन भी सही है, डॉक्टर भी सही है, टेम्परेचर भी सही है, पशु भी सही है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये होता है कि पशु को आप टाइम पे, जब भी पशु हीट में आता है तो हीट में जब आता है तो उसका ओवुलेशन का टाइम नोट किया जाता है कि पशु को किस टाइम पे आपको करेक्ट टाइम पे आपको सीमन रखवाना है। जब पशु आपका हीट में, मैक्सिमम पशु हीट में आता है रात के टाइम में, मतलब रात से सुबह के बीच में कभी पशु की जो हीट है वो शुरू हो जाती है। आपने नोटिस किया होगा जब भी आप पशु को सुबह के टाइम पे देखते हैं तो पशु हीट में आना शुरू हो जाता है। तो वो टाइम आपने नोट करना है। अगर आपका पशु रात को हिट में आता है तो उसको कम से कम 12 घंटे से लेके 18 घंटे के बीच में पशु को सीमन लगवाना है। जैसे पशु का पशु रात को 10 से 11 बजे के बीच में पशु हिट में आ गया है तो अगले सुबह 10 बजे तक उसके 12 घंटे हो गए, तो सुबह 10 बजे से लेके दोपहर के 4 बजे तक उसको कभी भी आप सीमन लगवा सकते हैं, क्योंकि जो ठहरने के चांस होते हैं, सीमन कंसीव होने के चांस होते हैं, ठहरने के चांस होते हैं, वो 12 से 18 घंटे के बीच में होते हैं। आपने नोट करने हैं आपका पशु कब हीट में आना शुरू हुआ, कब रिंकना शुरू हुआ, कब आवाज़ देनी शुरू हुई, साइलेंट हीट हुई, कैसी हीट हुई, वो हीट नोटिस करनी है, वहाँ से काउंट करने हैं 12 घंटे। 12 घंटे से लेके 18 घंटे के बीच में, मतलब वो 6 घंटे का जो टाइम पीरियड है वो नोटिस करना है, उस टाइम पे ही पशु को सीमन लगवाना है। तो मैक्सिमम चांस है पशु हीट में आएगा और जब भी हिट में आएगा तो टाइम नोट करके आप सीमन लगवाएंगे और पशु मैक्सिमम चांस है पशु आपका ठहर जाएगा। अगर ये आप गलतियां नहीं करते, इन गलतियों का ध्यान रखना और ये तागे आगे से ये गलतियां ना हो और पशु आपका ठहर सके। इसके बावजूद भी अगर आप ये गलतियां भी नहीं करते जो मैंने बताई हैं और पशु फिर भी नहीं ठहर पा रहा, तो एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है। जब भी आपका पशु हिट में आता है और आप सीमन रखवाते हैं तो सीमन रखवाने के बाद पशु को कुछ ऐसी चीज़ें देनी होती हैं, ऐसी देसी चीज़ें देनी होती हैं जिससे कि पशु के कंसीव के चांस बढ़ जाए। आपको ध्यान रखना होता है, आपको हल्दी नहीं देनी, गुड़ नहीं देना, कोई गर्म चीज़ नहीं देनी, आपको देनी होती हैं उस टाइम पे सीमन रखवाने के डेढ़ से दो घंटे बाद शुरू कर सकते हैं और उसको दो दिन लगातार पशु को दे सकते हैं। नींबू दे सकते हैं, तेल दे सकते हैं, बेसन दे सकते हैं, कोई भी अन्य ठंडी चीज़ें दे सकते हैं जिससे कि पशु की ओवर हीट भी कम हो जाए और हीट में पशु बार-बार दोबारा ओवुलेशन ना कर पाए। तो ये कुछ चीज़ें हेल्प करती हैं क्योंकि इन चीज़ों में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जिससे कि पशु के अंदर टॉक्सिन इकट्ठे नहीं होते। तो ये कुछ चीज़ें बाद में देनी ज़रूरी होती हैं। ये जब ये चीज़ें तब देनी चाहिए वैसे अगर आपका पशु बार-बार हीट में आता है और नहीं ठहर पाता। अगर आपका पशु पहले ही बार ठहर जाता है तो ऐसी कोशिश देने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आज की वीडियो सच में आपको अच्छी लगी, कुछ इन्फॉर्मेशन वाली चीज़ें आपको सुनने में मिली, तो इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों से शेयर करना ताकि उनको भी कुछ ऐसी छोटी-छोटी गलतियों का पता चल सके जो अक्सर पशुपालक करते हैं। तो यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। मैं इस चैनल पर आपको नई से नई वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। आज के लिए धन्यवाद। Thank you so much from veterinary health.